सिखों के सबसे बड़े धर्मस्थल स्वर्ण मंदिर में पिछले दिनों बेअदबी का एक मामला देखा गया। लोगों ने श्री साहिब उठाने वाले व्यक्ति को पकड़ा और पीट पीट कर मार डाला। इसके बाद 19 दिसंबर को कपूरथला में एक शख्स पर निशान साहिब की बेअदबी का आरोप लगा। Sacrilege. Sacrilege यानी बेअदबी आखिर होती क्या है और सिख धर्म में इसका क्या महत्व है, आज हम लोग इसे जानेंगे। आप CivilsDaily का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मेरा नाम है अंजुम शर्मा। कहते हैं Guru gobind Singh ने अपनी सारी शक्तियां Guru Granth Sahib में समाहित कर दी थी। इसी वजह से सिख धर्म में Guru Granth Sahib को गुरु की उपाधि दी गई। Guru Granth Sahib को लिविंग गुरु माना गया है, यानी हमेशा के लिए वो अमर हैं। अब चूंकि इस ग्रंथ को गुरु का दर्जा हासिल है तो गुरु का अपमान करना अपराध के बराबर है, यानी Guru Granth Sahib का अपमान करना अपराध होता है। चूंकि Guru gobind Singh कृपाण रखते थे और पगड़ी बांधते थे, इसलिए सिख धर्म में इन दोनों चीजों को पवित्र माना गया है। इनसे छेड़छाड़ को भी बेअदबी माना जाता है। अगर आप शब्दों के हिसाब से देखें तो बेअदबी का अर्थ होता है अपमान, और जहां तक सिख धर्म की बात है तो कुछ बातों को बेअदबी कहा जाता है। एक दो बातें जो मैंने अभी आपको बताई वो, और कुछ इस तरह से हैं, जैसे Guru Granth Sahib या सिखों के पवित्र प्रतीकों का अगर आपने अपमान किया है तो वो बेअदबी माना जाएगा। Guru Granth Sahib के रखने के स्थान को नुकसान पहुंचाना भी बेअदबी यानी Sacrilege है। इसके अलावा सिख गुरुओं के बताए रास्ते को या उनके इतिहास को बदलने की कोशिश करना भी बेअदबी यानी Sacrilege है। पिछले दिनों पंजाब में बेअदबी का जब मामला सामने आया तो इसके बाद वो तमाम घटनाएं लोगों को याद आने लगी जो इससे पहले हो चुकी हैं। जैसे पंजाब में निरंकारी मिशन के प्रमुख गुरबचन सिंह ने साल 1970 में Guru gobind Singh के बताए रास्ते और परंपरा को बदलने की कोशिश की थी। इसका परिणाम यह हुआ कि सिख समाज ने इसे बेअदबी माना और 1980 में गुरबचन सिंह की हत्या हो गई। इसके चार साल बाद ऑपरेशन ब्लू स्टार आपको याद होगा। उन्नीस सौ चौरासी का ऑपरेशन ब्लू स्टार अब तक की सबसे बड़ी बेअदबी की घटना है। जरनैल सिंह भिंडरावाले के साथ बहुत सारे सिख युवा हथियार लेकर स्वर्ण मंदिर में जमा हो गए थे। इससे निपटने के लिए तब की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के आदेश पर स्वर्ण मंदिर में आर्मी की एंट्री हुई। इस घटना के दूरगामी परिणाम हुए और इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई। साल 2007 में पंजाब में फिर से बेअदबी की एक बड़ी घटना घटी। गुरमीत राम रहीम ने Guru gobind Singh की तरह हूबहू पोशाक पहन ली थी। सिख समुदाय को लगा कि रहीम Guru gobind Singh की नकल कर रहे हैं। पंजाब में प्रदर्शन हुए। परिणाम हुआ कि प्रशासन ने बेअदबी के आरोप में गुरमीत राम रहीम पर केस दर्ज किया। फिर साल 2015 फरीदकोट Guru Granth Sahib के साथ बेअदबी का एक और मामला सामने आया। कुछ लोगों ने Guru Granth Sahib के कुछ पेज फाड़ दिए थे। इसे सिखों ने अपने पवित्र गुरु के साथ बेअदबी माना। इस घटना के विरोध में प्रदर्शन हुए और कहते हैं कि दो साल बाद जो सत्ता परिवर्तन हुआ उसकी बहुत बड़ी वजह ये घटना थी।
अब फिर से पंजाब में चुनाव है, बेअदबी के मामले सामने आए हैं। वैसे पंजाब में बेअदबी की घटनाएं देश में सबसे ज्यादा होती हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की माने तो साल 2018 में पंजाब में टोटल क्राइम में से Sacrilege के 0.70% मामले सामने आए थे। दूसरे राज्यों में यह आंकड़ा 0.1 से 0.4% के बीच में था, जबकि पंजाब में ही 2019 और 2020 में आधा प्रतिशत यानी 0.5% के आसपास केस दर्ज हुए थे, जो कि बाकी राज्यों की तुलना में ज्यादा थे। अब बात करते हैं कि अगर इस तरह के मामले सामने आते हैं तो क्या कहता है लॉ यानी कानून। तो Sacrilege यानी बेअदबी के मामले में आईपीसी के सेक्शन 295 और 295 ए के तहत मामला दर्ज होता है। गुरुद्वारे या वहां की पवित्र वस्तु को नुकसान पहुंचाने के लिए 2 साल की सजा हो सकती है। धार्मिक भावनाएं भड़काने के लिए 3 साल की सजा हो सकती है। इस मामले पर और ज्यादा कड़ाई करने के लिए पंजाब में 2018 के आसपास कानून में संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया और सेक्शन 295 डबल ए जोड़ने की बात आगे बढ़ी। Guru Granth Sahib, श्रीमद् भागवत गीता, पवित्र कुरान और पवित्र बाइबल की Sacrilege यानी बेअदबी पर आजीवन कारावास यानी लाइफ इम्प्रिजनमेंट का प्रावधान किया गया। हालांकि इस प्रस्ताव पर केंद्र सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया। वहीं सिख कम्युनिटी ये मांग करती रही है कि Sacrilege के मामले में 10 से 20 साल तक की सजा होनी ही चाहिए। तो ये था पूरा का पूरा मामला कि बेअदबी यानी Sacrilege क्या होता है और इसको लेकर क्या है कानून और अब तक की Sacrilege की घटनाओं का इतिहास। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, आप इस पर कुछ कहना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। CivilsDaily के यूट्यूब चैनल पर आप सुबह से शाम तक इस तरह के बहुत सारे प्रोग्राम्स जो एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है वो सुन सकते हैं, देख सकते हैं। अगर आपको CivilsDaily की वन ऑन वन मेंटरिंग लेनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। जल्द हाजिर होंगे एक और प्रोग्राम के साथ। आप पढ़ते रहिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। शुक्रिया।